क्योंकि चेन्नई सुपर किंग मेरे हस्बैंड का टीम है और मेरा कोलकाता नाइट राइडर्स तो बस यही दो पे फोकस रहता है।
है क्या कुछ है इसका सफ़र और क्या कुछ इसके पीछे का बात है, ये भी जरा हमारे दर्शकों
हमको मिली है आज ये घड़ियाँ नसीब से।
Bhaskar eye care centre, hospital Chowk, Viratnagar. हमारे यहाँ आंख संबंधित सभी प्रकार का इलाज आधुनिक मशीनों द्वारा किया जाता है और काला मोतियाबिंद का सफल इलाज विशेषज्ञ डॉक्टर भास्कर झा जी के द्वारा किया जाता है। हमें संपर्क करें नौ आठ शून्य एक तीन दो पाँच एक सात दो और शून्य शून्य नौ सात सात नौ आठ दो शून्य सात दो पाँच नौ छः पाँच पर।
मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। नमस्कार, आप देख रहे हैं akashvani news, मैं हूं आशीष कुमार सिंह। अभी हम छातापुर में हैं और हमारे साथ हैं मिसेस बिहार। हम इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि किस तरह से इनका सफर रहा। सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई।
थैंक यू सो मच. पहले नमस्कार आपको मेरा।
आ, आपको बिहार एंबेसडर बनाया गया है, क्या कुछ है इसका सफर और क्या कुछ इसके पीछे का बात है, ये भी जरा हमारे दर्शकों।
हाँ ज़रूर। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैं glorious miss and Mrs India 2022 की फ़र्स्ट रनर अप भी रह चुकी हूँ। और उसके बाद ही अ, मुझे लगा कि और आगे बढ़ना चाहिए इस फ़ील्ड में। छोटे मोटे जो भी प्रोजेक्ट मिलते गए मैंने सारे प्रोजेक्ट पे काम किया। साथ में मैं वर्किंग भी हूँ, मैं प्रिंसिपल हूँ बीएसएफ जोधपुर के स्कूल में। और उससे भी थोड़ा टाइम निकाला अपने लिए, बच्चों से भी टाइम निकाला, फिर सोचा कि ये अपॉर्चुनिटी मिल रही है। तो मैंने फॉर्म दिसंबर में 2022 में मैंने फॉर्म फिल किया था। उसके बाद ऑडिशन हुआ हमारा और मैं सेलेक्ट हुई। लगभग 300 लोगों का ऑडिशन हुआ था, जिसमें से 25 लोग सेलेक्ट हुए थे फाइनलिस्ट में। उसके बाद टॉप थ्री तक पहुंची और टॉप थ्री के बाद थोड़ा सा लग रहा था कि कि पता नहीं क्या होगा क्योंकि कंपटीशन टफ था। फिर टॉप थ्री में से फिर विनर का टैग मुझे मिला, Bihar brand ambassador Bihar state का।
कहीं ना कहीं बिहार में ऐसा कहा जाता है बेटी सिर्फ चूल्हा चौका करने के लिए होता है, लेकिन आप इसको गलत साबित करते हुए घर परिवार को संभालते हुए इस मुकाम पे पहुंची है, तो पारिवारिक किस तरह से दबाव रहा या फिर उनका सपोर्ट रहा, इनके बारे में भी जरा बताएं।
नहीं, बिल्कुल नहीं। अ, सबसे पहले मेरे हस्बैंड जो है वो बीएसएफ में असिस्टेंट कमांडेंट हैं, जोधपुर में पोस्टेड है वो भी। उनका बहुत बड़ा योगदान है। अगर उनका सपोर्ट नहीं होता तो यहाँ तक पहुँचना नामुमकिन था।
इन-लॉज़ का सपोर्ट है, मम्मी-पापा का सपोर्ट है, लेकिन सबसे बड़ा रोल किसका है? वो हस्बैंड का है। उन्होंने सपोर्ट किया और
मतलब ऐसा कहा जाता है कि हर सक्सेसफुल आदमी के पीछे एक औरत का हाथ होता है, लेकिन यहाँ एक सक्सेसफुल औरत के पीछे आदमी का हाथ है।
हाँ, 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 आप कह सकते हैं ऐसा। अ, उनका बहुत बड़ा रोल है। उन्होंने इतना टफ डिसीजन लिया, मैं अकेले आई हूँ जोधपुर से इस शो के लिए। मेरे बच्चे भी नहीं आए हैं मेरे साथ, बड़े वाले का भी स्कूल है, छोटा तो बहुत छोटा है, लेकिन फिर भी उन्होंने बहुत ज़्यादा हिम्मत किया कि मैं बच्चों को संभाल लूँगा, तुम जाओ और तुम अपना बेस्ट दो और मैं जानता हूँ कि तुम जीत के आओगी। और ये पूरा क्रेडिट मैं राहुल को देती हूँ।
तो वो जो शुरुआती सेशन रहा था, जब से आपने शुरुआत की, इससे पहले भी आप फर्स्ट रनर रह चुकी हैं, तो वहाँ से आपका जो प्रिपरेशन था उसमें किस तरह से मुश्किलें आई और उसके बाद किस तरह से आप इस मुकाम को हासिल की है?
अ, पहला वाला जो था, जो मैंने फर्स्ट रनर अप का टैग जीता था, उसके बाद मुश्किल तो नहीं कहेंगे, लाइक मतलब प्रैक्टिस वगैरह फिर था नहीं। फिर जब शो करीब आने लग गया तो फिर लगा कि नहीं थोड़ा वेट भी कम करना है, क्योंकि आफ्टर डिलीवरी थोड़ा वेट भी पुट ऑन कर लेती हैं औरतें। थोड़ा सा वेट को कंट्रोल किया, थोड़ा सा खुद को और थोड़ा स्टाइलिश बनाया, खुद खुद को ग्रूम अप किया पहले। उसके बाद फिर बा, बारी आती है हील्स की। हील्स पे प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हील्स पे आप प्रॉपर प्रैक्टिस में नहीं रहते हैं तो रैंप वॉक मुश्किल हो जाती है। स्टिलेटोज पहनना होता है अराउंड फाइव से सिक्स इंच के हील में। तो मेरा था कि टाइम मिलता नहीं था, तो जब खाना बनाना होता था कुकिंग के टाइम पे मैं हील्स में घर पे वॉक करती थी और कुकिंग करती थी। उससे मैंने अपने प्रैक्टिस को मैनेज रखा।
ये कितने राउंड का ये सारा कुछ रहा सेशन आपका?
हाँ, ये सबसे पहला राउंड था, वो इंट्रोडक्शन राउंड था। उसके बाद सेकंड राउंड था कैट वॉक राउंड था, जिसमें black sequin top, blue jeans और स्टिलेटोज पहन के वॉक करना था। वो ग्लैमरस एकदम राउंड होता है। फिर थर्ड राउंड जो था वो ब्राइडल राउंड था, जिसमें कनाडा से आए थे मिस्टर सूरज, फैशन डिज़ाइनर हैं वो, उनके लहंगे के डिज़ाइन किए हुए लहंगे पे वॉक करना था। तो जो शो स्टॉपर लहंगा था वो मैंने वेयर किया था और उनके साथ भी मुझे रैंप वॉक करने का मौका मिला था लास्ट में ब्राइडल शो में। तो ब्राइडल राउंड में मैंने उनके साथ वॉक किया था। फिर चौथा राउंड जो था वो टैलेंट राउंड था, जिसमें परफॉर्मेंस के बेसिस पे आपको मार्किंग मिलता है। फिर जो फिफ्थ राउंड था वो क्वेश्चन आंसर राउंड था, देन फिर क्राउनिंग। और सबसे बड़ा योगदान अगर इस शो में किसी का था तो वो काजल शर्मा, जो लास्ट ईयर विनर थी और इस साल उन्होंने ग्रूमिंग दिया और वो बहुत बेस्ट ग्रूमर है और वो जो है एयर होस्टेस हैं, air Asia international air hostess हैं वो, और उनका बहुत बड़ा रोल था। उन्होंने बहुत अच्छे से पूरे शो को मैनेज किया।
जब आपको पता चला आप विनर हैं इस बार, तो स्टेज पे आपका क्या सिचुएशन था उस समय?
मेरे आंसू नहीं रुक रहे थे। आपके पास भी वीडियो गया होगा, आप देखेंगे। उस दौरान मतलब पूरे क्राउनिंग के दौरान उसके बाद का जो वॉक था, वो मैंने रोते-रोते ही कंप्लीट किया और ऑब्वियसली वो खुशी के आँसू थे। और मतलब इतना बड़ा टैग मैंने जीता और वो बहुत बेस्ट मोमेंट था। अभी भी याद करती हूँ तो गूज़बम्प आते हैं। <laughs> बहुत अच्छा था वो मोमेंट।
सबसे बेस्ट आपका जो वहाँ पर रहा परफॉर्मेंस वो कौन सा रहा?
अ, मुझे मेरा सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस ब्राइडल राउंड और टैलेंट राउंड का लगा और वॉक भी अच्छा था। इनफैक्ट सब कुछ अच्छा था, मार्किंग सब में अच्छी आई है, लेकिन ब्राइडल राउंड करके बहुत मज़ा आया। इतना अच्छा लहंगा मिला पहनने के लिए और पूरे अटायर में लुक भी बहुत अच्छा आ रहा था, पूरा राजस्थानी लुक आ रहा था और बहुत सुंदर, एकदम शाही दुल्हन लग रही थी मैं।
आप घर पहुँचे तो कल बहुत ही शानदार जोरदार स्वागत हुआ आपका, तो उस समय किस तरह का फीलिंग था और घर वाले का क्या रिएक्शन था उस पर?
सबसे पहले तो मैं इस चीज़ के लिए अपने पापा को बहुत दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ। मुझे पता नहीं था कि उन्होंने मेरे लिए इतना कुछ ऑर्गेनाइज़ किया हुआ है। मुझे लगा नॉर्मल मुझे बस जाना है और ठीक है, सब लोग जितने भी बड़े बुज़ुर्ग हैं सब आएँगे मुझे आशीर्वाद देने के लिए, मेरा वेलकम करने के लिए। लेकिन मेरे घर से अराउंड जो है सात किलोमीटर पीछे से ही मेरे लिए ओपन गाड़ी और डीजे हर चीज़ का मेरे लिए इंतज़ाम किया हुआ था। और जितने भी मतलब माननीय लोग हैं यहाँ पे, वो सारे लोग वहाँ पे आए हुए थे मेरे स्वागत में। उन लोगों का बहुत बड़ा योगदान था, बहुत प्यार मिला मुझे मेरे गाँव से, मेरे समाज से।
तो यहाँ के जो बेटियाँ हैं, जो बहुएँ हैं, जो अभी भी सपने देखती हैं लेकिन किसी भी कंडीशन की वजह से वो पूरा नहीं कर पाती है, क्या कुछ कहेंगे उसके लिए?
बिल्कुल यहाँ अभी एक्चुअली ये रूरल एरिया है, धीरे-धीरे लोग डेवलप कर रहे हैं। बिहार वैसे भी हर स्टेट में थोड़ा पीछे चल रहा है। एजुकेशन के मामले में तो बहुत अच्छा कर रहे हैं। बहुत सारे जितने भी आईएएस, आईपीएस हैं, उसमें से आप देखेंगे कि 90% लोग बिहार से ही होते हैं। तो लेकिन क्या है ना कि सिर्फ पढ़ाई में ही आगे नहीं जा सकते हैं। बहुत लोग हैं जो गेम्स में भी बहुत अच्छे होते हैं, स्पोर्ट्स में भी बहुत स्कोप है, स्पोर्ट्स में लोग अच्छा करते हैं। बहुत सारी लड़कियाँ, बच्चियाँ जो कि आप देखेंगे कि नेशनल, इंटरनेशनल खेलती हैं, बैडमिंटन हो गया, चेस हो गया, हॉकी हो गया, तो लड़कियाँ पीछे कहीं नहीं है अभी। हर फील्ड से लड़कियाँ आगे निकल रही हैं, हर क्षेत्र में लड़कियाँ आगे निकल रही हैं, मॉडलिंग में इतना नाम कर रही हैं। बिहार की आपको संजना सिंह जो कि मिस मिस बिहार रह चुकी है, फिर इशित यामिनी मिस बिहार रह चुकी है और टॉप की मॉडल है वो लोग, आज मुंबई में राज कर रही हैं वो लोग, तो इसी बिहार से निकली हैं वो लोग।
आप बिहार एंबेसडर बनी हैं, क्या आगे का एम्बिशन आपका क्या है और किस तरह से अब आगे का आपका प्रोग्राम फिक्स होने वाला है?
हाँ, अभी बहुत सारे प्रोजेक्ट आ रहे हैं मेरे पास, तो उसमें है कि मतलब जो भी लीडिंग ब्रांड हैं, जैसे तनिष्क हो गया, उसके बाद यहाँ अभी हमारे मिथिला में पनोरमा भी बहुत अच्छा नाम कर रहा है, तो उन लोगों का प्रोजेक्ट जो है अगर आ रहा है मेरे पास तो मैं बिल्कुल काम करूँगी और अपने स्टेट के लिए काम करके बहुत खुशी होगी मुझे।
हर फील्ड में कुछ न कुछ लोगों को प्राइज़ मिलता है, नाम मिलता है, शोहरत मिलता है, जिसके बाद लोग समाज सेवा में भी अपना योगदान देना चाहते हैं। तो क्या समाज सेवा से भी आप जुड़ना चाहेंगे? अगर हम राजनीति की ओर इशारा कर रहे हैं आपको।
हाँ, समाज सेवा मैं इनफैक्ट कर भी रही हूँ। बस यही है कि मैं अभी इतना रिवील नहीं कर रही हूँ। बहुत लोग होते हैं कि शो ऑफ के लिए भी बहुत सारा रील्स बनाते हैं या फ़ोटोज़ डालते हैं। मैं हर सैटरडे संडे जो है लगभग पचपन से साठ जो फुटपाथ पे लोग हैं, खुद से कुकिंग करती हूँ उनके लिए और उनको जाके खाना सर्व करती हूँ। लेकिन मैंने कभी डाला नहीं है अभी, क्योंकि अभी मैं ये उचित समय नहीं समझती हूँ। आगे का देखा जाएगा, अभी रिवीलिंग मोड में नहीं हूँ तो अभी रिवील नहीं करूँगी मैं कुछ भी।
आप पति को सारा श्रेय दे रही हैं अपनी सफलता का। एक दो पारिवारिक क्वेश्चन अगर आप जवाब देना चाहेंगे, हाँ, उनको सबसे ज़्यादा फूड में क्या चीज़ पसंद है जो आप अपने हाथों से बना के खिलाती हैं?
मेरे हाथ का चिकन बिरयानी उनको बहुत पसंद है। उतना अच्छा उनको किसी रेस्टोरेंट, किसी होटल, कहीं का भी नहीं अच्छा लगता है जैसा बिरयानी <laughs> वो मेरे हाथ का पसंद करते हैं बिरयानी खाना।
सबसे बेहतर डिश आप कौन सा बना लेती हैं?
सब कहते हैं चिकन बिरयानी अच्छा बनाती हूँ।
इसके अलावा स्पोर्ट्स में आप किस स्पोर्ट्स में रुचि रखते हैं?
स्पोर्ट्स में तो ऐसा कुछ खास रुचि नहीं है मेरा। थोड़ा बहुत आईपीएल आईपीएल थोड़ा बहुत देखती हूँ, थोड़ा बहुत, सब नहीं पता है मुझे, क्योंकि चेन्नई सुपर किंग मेरे हस्बैंड का टीम है और मेरा कोलकाता नाइट राइडर्स, तो बस यही दो पे फोकस रहता है।
Favourite favourite game? कोलकाता नाइट राइडर्स शाहरुख खान की वजह से कहीं फोकस तो नहीं रहता?
और शाहरुख खान भी और कोलकाता भी, आई लव कोलकाता, तो इसलिए ये दोनों रीज़न है।
सबसे बेस्ट आपका सॉन्ग?
बेस्ट सॉन्ग लग जा गले। मेरे हस्बैंड
दो लाइन गुनगुनाना चाहें आप तो गुनगुना सकते हैं।
हमको मिली है आज ये घड़ियाँ नसीब से, जी भर के देख लीजिए हमको करीब से, फिर आपके नसीब में ये बात हो ना हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो।
और धन्यवाद, आपका आवाज़ बहुत ही खूबसूरत है, हमारे दर्शकों को भी काफ़ी पसंद आएगा। हमें समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you so much.
तो हमारे साथ ही Miss and Mrs India World के फर्स्ट विनर और बिहार एम्बेसडर अमृता सिंह हमारे साथ हैं। अमृता की माँ, आप किस तरह से अभी अपने बेटी का स्वागत किए हैं, क्योंकि कल देखा गया था कि बहुत ही शानदार स्वागत हुई है इनकी जो है, तो कितना खुशी मिल रहा है और लोग आ रहे होंगे घर पे बधाई देने के लिए, क्या कुछ माहौल है घर का?
खुशी तो मिल रही है बहुत ज़्यादा। और आगे शो भी रोड शो हुआ, सब आदमी देख रहे थे छातापुर का, सभी को अच्छा लग रहा था, मुझे भी अच्छा लग रहा था सर।
कहता है बच्चे कुछ भी करते हैं, माँ के हाथ का खाने का ज़रूर उसके पीछे का राज होता है। क्या खिलाती थी आप जो इतना नाम कमा रही है आज बिहार में?
कुछ भी नहीं, जो सब खाते वही खिलाते थे और क्या।
नहीं, कुछ तो एक्स्ट्रा खिला रही होंगी जो शायद प्यार होगा उसमें ज़्यादा मिला होगा।
प्यार तो प्यार है, खिलाने पिलाने के लिए सभी को एक समान, ऐसा कुछ भी नहीं था।
आज बिहार का नाम कर रही है, कितना खुश हैं आप लोग घर में जो है?
बहुत खुश, और हम सोच रहे हैं इससे भी आगे कुछ उड़ान भरना चाहे तो मदद करेंगे हम लोग, सब मिलकर सपोर्ट करेंगे।
मिस अमृता के पापा भी हम उनसे भी जानेंगे। आ, घर पे बधाई देने वाले लोग बहुत आ रहे होंगे, किस तरह से लोग बोल रहे हैं और क्या कुछ कर रहे हैं, कितना आप खुशी महसूस कर रहे हैं इस चीज़ को?
सबसे पहले तो मैं अपना परिचय दे दूँ। मैं मैं एक्चुअल में मेरा घर जो है सहरसा जिला सोनबरसा राज है। मैं पूर्व सैनिक हूँ और 35 वर्ष से मैं छातापुर मुख्यालय में रह रहा हूँ। मेरी पत्नी यहाँ स्वास्थ्य विभाग में सबसे सीनियर नर्स है और मैं अपने बेटी को मैट्रिक तक इसी छातापुर में रख के और मेरी बेटी का कोई इस प्रोग्राम में या कभी भी किसी संगीत या डांसिंग प्रोग्राम में कोई गुरुजी नहीं रहा। मेरी बेटी बचपन से ही बहुत ज़्यादा अपने आप में इस चीज़ का तैयारी करती थी, अकेले छोटी सी तीन चार वर्ष की उम्र से ही। और बेटी कभी किसी का सपोर्ट नहीं ली इस लाइन में कि मुझे आगे बढ़ना चाहिए। वो अपने बूते आगे बढ़ी है और हर माँ बाप को बच्चा जब किसी भी चीज़ में बच्चे, बच्चा को जब सफलता मिलता तो हर माँ बाप को खुशी होती है और हम लोग तो खुश हैं ही। साथ ही मेरा गांव सोनबरसा राज प्लस छातापुर और सुपौल एवं सहरसा डिस्ट्रिक्ट और पूरे बिहार का लोग बहुत ज़्यादा खुश है इस प्रोग्राम से। और मेरी बेटी का ससुराल भी छातापुर मुख्यालय बगल में सोहटा पंचायत है, गिद्धरपट्टी में है। पिछले साल भी मेरी बेटी फर्स्ट रनअप बन के आई थी। संजोग है इस बार हमारे समधी साहब नहीं हैं, सुनील सिंह जी, पिछले साल ही उनका देहांत हो गया। आज अगर वो रहते तो फूले नहीं समाते। और इससे ज़्यादा क्या कहेंगे।
समझ सकते हैं हम, भावुक हैं आप जो है, लेकिन एक संदेश ज़रूर आपसे लेना चाहेंगे। जो माता पिता कहीं ना कहीं बच्चे के ऊपर शिक्षा को थोपते हैं कि तुमको इंजीनियर बनना है, डॉक्टर ही बनना है, लेकिन आपने फ्री हैंड दिया है, जिस क्षेत्र में तुमको रुचि है उसमें जा कर के अपना नाम कमाओ, क्षेत्र का नाम करो, देश का नाम करो। तो क्या संदेश आप समाज को भी देंगे इस चीज़?
हर माँ बाप को बच्चे की रुचि के हिसाब से आगे बढ़ने का मौका देना चाहिए। अब बच्चे को डॉक्टर बनने का रुचि है ही नहीं और गार्जियन उसमें लगा रहे, डांट फटकार करता रहे तो वो सफलता नहीं हो पाता है। इसलिए बच्चे का जिस चीज़ में रुचि है उस चीज़ में दिल से सहयोग करना चाहिए हर गार्जियन को।
आप अभी सुन रहे थे मिसेस अमृता के माता पिता को और आपने सुना मिसेस अमृता को भी, जो बिहार की ब्रांड एम्बेसडर बनी है और उन्होंने बताया कि समाज सेवा के काम को करते हुए वे घर का भी काम करती हैं और यहाँ तक कि वे प्रिंसिपल भी हैं कि स्कूल के। तो सारे कामों को करते हुए उन्होंने बिहार को रिप्रेजेंट करते हुए नाम रोशन किया है, इसके लिए वो बधाई के पात्र हैं। बहरहाल इस खबर के बारे में आप लोगों की क्या राय प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
Sai hospital, Chunni, Chhatapur, ward number एक, Supaul. Mobile number seven zero six one five zero nine six four one और seven zero four two eight zero six double seven eight.
Sankalp international school, Durga मंदिर से उत्तर, आरामील, छातापुर, सुपौल। हमारे यहाँ योग्य एवं अनुभवी शिक्षकों द्वारा नर्सरी से बारहवीं तक की पढ़ाई होती है और कक्षा सातवीं से ही आईआईटी एवं मेडिकल की तैयारी करवाई जाती है। साथ ही हॉस्टल एवं स्कूल वैन की भी सुविधा मौजूद है। अधिक जानकारी के लिए फाउंडर इंजीनियर अमित कुमार से संपर्क करें नौ दो नौ चार नौ छः छः चार छः शून्य और सात सात तीन नौ तीन तीन शून्य एक नौ नौ पर।